Okay, so welcome back to Kickstart Mentoring. आज हम देखेंगे कि हम किस तरह से Photoshop के अंदर कोई किसी भी इमेज को बहुत इजीली रिसाइज कर सकते हैं विदाउट लूजिंग उसकी जो ऑब्जेक्ट्स की डायमेंशंस हैं वो। सो, उसके लिए फर्स्टली आपको ये नोट करना होगा कि अगर आपकी लेयर यहाँ से लॉक्ड है तो उसको सिंपली क्लिक करके अनलॉक कर लें। सो फर्स्टली मैं आपको यहाँ से अपने एडिट पैनल में जाते हैं और यहाँ से कंटेंट अवेयर स्केल पे सेलेक्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर मैं यहाँ से अपनी इमेज को स्केल करना शुरू करूँगा सो आप एक चीज़ नोट करें कि जो मेरा प्लेन है वो भी यहाँ से आ, वो भी स्क्वीज़ होना शुरू हो गया। सो, अगर आप यहाँ पे मैं इसको अपनी इमेज को सेव करूँ यानी कि जो ऊपर हमारे पास सेलेक्ट की एक ऑप्शन आती थी मैंने उसको वहाँ से सेलेक्ट करूँ तो आप ये नोट करें कि हमारा जो प्लेन है वो बहुत ज़्यादा स्क्वीज़ हो गया है बट हम लोगों को इस तरह से नहीं चाहिए। सो, इसका जो सबसे आसान हल वो ये है कि आप आप यहाँ से अपनी प्रॉपर्टीज़ में आएँ। इन केस अगर आपके पास यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ का ये पैनल नहीं शो होता तो विंडोज़ में जाएं और यहाँ पे आपके पास प्रॉपर्टीज़ का एक पैनल आ जाएगा। इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आप सेलेक्ट सब्जेक्ट पे सेलेक्ट कर लें। ऑलराइट, सो जैसे ही हमने अपने यहाँ से सेलेक्ट सब्जेक्ट पे सेलेक्ट किया, ये इसने ऑटोमेटिकली हमारा जो प्लेन है उसका सब्जेक्ट जो उसके इर्द गिर्द हमारी सिलेक्शन ले ली। सो, अब हम यहाँ से अपने एक सेलेक्ट वाली मेन्यू में जाते हैं और सेव सिलेक्शन पे सेलेक्ट करते हैं। जिस वक्त हम यहाँ पे करेंगे हमारे पास एक न्यू विंडो ओपन होगी। इसमें मैं इसको नाम दे देता हूँ, ओके लेट्स से प्लेन, मैंने इसको एक नाम दे दिया और इसको कर दिया सेव। ओके, सो अब मैं कंट्रोल डी प्रेस कर रहा हूँ सारा डी सेलेक्ट करने के लिए, या हम जो है कहते हैं अपने आ, जो ये सेलेक्ट वाली ऑप्शन है बेसिकली इसके अंदर आके डी सेलेक्ट करवा सकते हैं। ओके, अब मैं अपने एडिट में आऊँगा एंड देन वापस से कंटेंट अवेयर स्केल पे सेलेक्ट करके हमारे पास एक ऊपर ऑप्शन आ रही है दैट इज़ प्रोटेक्ट। इस प्रोटेक्ट पे सेलेक्ट करके जो अभी हमने सिलेक्शन सेव की थी प्लेन वाली उसको सेलेक्ट करूँगा। और अब आप एक चीज़ नोट कीजिएगा कि जिस वक्त मैं शिफ्ट प्रेस करके मैं अपनी इमेज को, अगर आप ये देखें मैं इसको स्क्वीज़ करवा रहा हूँ, थोड़े से अपनी मर्जी से इसको रिसाइज़ करवा रहा हूँ, तो मेरी जो प्लेन है वो उसकी जो सिलेक्शन है वो ख़राब नहीं हो रही, बाकी जो इमेज है वो मेरा ऑटोमेटिकली सारा स्क्वीज़ हो गया है। सो यस, आपके पास ये एक ऑप्शन है, आप इस तरह से करके अपनी कोई कोई भी जो इमेज है उसकी जो सिलेक्शंस है उसको सेव कर सकते हैं एंड बाद में आप क्रॉप वाले टूल पर आके सेलेक्ट करें और उसके बाद अपनी इमेज को यहाँ से थोड़ा सा क्रॉप कर दें and yes, boom, you are good to go. आपकी जो इमेज है वो भी रिसाइज होगी, आपका जो ऑब्जेक्ट है वो उसकी डायमेंशंस भी नहीं ख़राब हुई। So thank you so much for watching, please subscribe to my channel, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, कमेंट करें एंड प्लीज़ शेयर कीजिएगा। Thank you.